मैं एक बार अपने सारे गेस्ट को एक बार इंट्रोड्यूस करा दूं। हमारे साथ मदन गुप्ता हैं, ज्योतिषाचार्य, हमारे साथ अरुण कुमार वाधवानी हैं जो प्रोफेसर हैं, उनसे भी जानकारी लेंगे। अशोक वासुदेवा हमारे साथ लगातार जुड़े हैं, ज्योतिषाचार्य। प्रशांत कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मैं अब रुख करूंगी प्रोफेसर अरुण कुमार वाधवानी का। प्रोफेसर जी, आपसे ये पूछना चाहूंगी, जैसे कि कह रहे हैं लगातार हम इस सूर्य ग्रहण की बात कर रहे हैं, बात साइंस पर आ रही है, अगर साइंस और धर्म जुड़ा हुआ है तो इतना ज्यादा अलग कैसे हो सकता है? क्योंकि कईयों का कहना है कि खाना खाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कई ज्योतिषाचार्य कह रहे हैं कि खाना खाने से फर्क पड़ेगा, तो किस तरह से लें इस चीज को?
हाँ मैडम, एक्चुअल में क्या, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। तो जिस तरीके से अपना हर व्यक्ति का अपना अलग होरोस्कोप होता है और जो 9 ग्रह हैं उन 9 ग्रहों के परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनते हैं, तो लाखों परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनेंगे। तो हर डिग्री एक ब्रह्मांड इक्वल टू 360 डिग्री और एक डिग्री इक्वल टू 60 मिनट और 1 मिनट इक्वल टू 60 degree 60 second. तो ये जो कॉम्बिनेशन बनेगा 9 ग्रहों का परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन साइंस है, ये मैथमेटिक्स है। ये जैसे हमारे इसमें हम ये पढ़ते थे 10th class में पढ़ते थे मैथमेटिक्स, तो उसका जो कॉम्बिनेशन बनता है तो उसके हिसाब से डिसाइड होता है कि किस व्यक्ति का होरोस्कोप कितना मजबूत है। जिस व्यक्ति का ज्यादा मजबूत होगा तो आपने देखा होगा कि उस व्यक्ति को कोई बीमारी नहीं होगी, कोई हेल्थ केस में बहुत अच्छा है तो उसको कोई डिजीज नहीं होगी।
हाँ
और जिस तरीके से कोविड हुआ, कोविड सभी व्यक्तियों को नहीं हुआ था, किसी को हुआ किसी को नहीं हुआ, राइट।
हाँ
तो ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। तो जिस तरीके से मेडिसिन के अंदर किसी को फीवर होता है या हेडेक होता है तो अपन पेन किलर देते हैं या पैरासीटामोल देते हैं, तो उसी तरीके से ये this is a sound therapy. जिस तरीके से अपन स्टोन पहनते हैं, जैसे लाइटिंग अरेस्टर होता है, तो लाइटिंग अरेस्टर में क्या होता है कि जैसे बिजली ऊपर से गिरी बिल्डिंग में और वो बिल्डिंग में जाने नहीं देता, लाइटिंग अरेस्टर क्या करता है उसको एब्जॉर्ब करके सीधा अर्थ के अंदर डाल देता है।
हम्म हम्म
तो इसी प्रकार इन जो स्टोन थेरेपी होती है, स्टोन थेरेपी में पुखराज, मोती ये सब धारण किए जाते हैं, तो बॉडी के अंदर जो निगेटिव वेव्स आ रही है प्लेनेट्स की, उन प्लेनेट्स को ये एब्जॉर्ब करता है और बॉडी में प्रवेश नहीं करने देता।
हाँ,
तो इसी तरीके
यानी कि अरुण जी ये माना जाए कि ये मैंडेटरी नहीं है कि आप कुछ खा ही नहीं सकते हो। अगर आपका इम्यूनिटी लेवल इतना अच्छा है और आपको अलाउ करता है कि खा सकते हो तो खा सकते हैं।
बिल्कुल खा सकते हैं, बिल्कुल खा सकते हैं, एग्जैक्टली एग्जैक्टली ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन।
हाँ
अब जैसे अच्छा दूसरा, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कोविड का, कोविड में भी मैंने क्या किया था कि जो मैंने फर्स्ट रिसर्च पेपर लिखा था जून 2020 में, उसमें मैंने यही लिखा था कि इंडिया का जो टाइटल था पेपर का वही यही लिखा था कि successful development of the vaccine based on astrological aspect.
हाँ ji, बाकी मेहमानों को भी ले लेते हैं इसी चर्चा पे। मदन गुप्ता भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ज्योतिषाचार्य हैं मदन गुप्ता भी। मदन जी, क्योंकि प्रोफेसर साहब कह रहे हैं कि आप खा सकते हैं और इम्यूनिटी लेवल पर डिपेंड करता है, ज्योतिष के लिहाज से क्या ये सच है, क्या ये सही है?
जी, चंडीगढ़ से मैं मदन गुप्ता, स्पाटो एस्ट्रोलॉजर। मैडम, मैं थोड़ा सा डिफरेंट इसमें एटीट्यूड रखता हूँ।
हाँ
अभी ये दो ग्रहण लग रहे हैं, सूर्य ग्रहण आज है और 2:30 से लेकर 6:30 बजे तक चलेगा।
एक धार्मिक परिपाटी चल रही है कि सूर्य ग्रहण के अंदर कुछ खाना नहीं है और सारा कुछ बंद रखना है। मैं इसमें जो सहमत हूँ वो ये है कि सूर्य को नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए। प्रेग्नेंट लेडीज को इसकी जो धूप है उसमें नहीं जाना चाहिए और फिजिकल या हार्ड वर्क नहीं करना चाहिए। खाना पीना जैसे कि हमारे धार्मिक ग्रंथों में कहा गया है, तो ये जैसे 2:30 बजे से पहले निपटा लें तो बहुत अच्छा है। अब यहाँ पर बात आती है कि जो विज्ञान की, पहले क्या होता था, जो मॉडर्न व्यू अब मैं बताना चाहता हूँ वो है कि पहले खाना पीना ओपन में होता था और आजकल सारी चीजें कवर्ड हैं, इसलिए सूर्य की किरणों का जो विकिरण है, जो अल्ट्रावायलेट रेज है, जिसके कारण ये माना किया जाता है, वो तो पड़ ही नहीं रही है। आपके सारा खाना फ्रिज में है, अनकवर्ड तो है ही नहीं, और दूषित कहाँ से हो जाएगा। इसलिए जो खाना आपका रखा है उसे खाने में कोई हर्ज नहीं और जिस टाइम मर्जी आप खाइए, क्योंकि आप अंदर बैठ के खा रहे हैं, किसी होटल में खा रहे हैं, घर में खा रहे हैं, ओपन में नहीं खा रहे हैं, कोई आप गांव में नहीं रह रहे हैं। दूसरी बात ये कि अभी दो ग्रहण इकट्ठे रहेंगे, जो मैं एक साइंटिफिक और कुछ कहना चाहता हूँ कि ज्योतिष में अगर 15 दिन में दो ग्रहण लग जाएं तो प्राकृतिक आपदाएं आने की संभावना बढ़ जाती है और ये पुराना रिकॉर्ड भी रहा है।
जी,
मेरा एक आर्टिकल है जो 1905 से लेकर और अब तक जितने ग्रहण लगे हैं और जितने भूकंप आए हैं उनका एक विचार किया गया कि क्यों लगते हैं।
मदन जी, आपने बहुत अहम बात कही और मुझे लगता है कि प्रशांत कपूर इसके लिए बिल्कुल सही रहेंगे क्योंकि प्रोफेसर हैं और साइंटिफिक तरीके से समझाएंगे, क्योंकि प्राकृतिक आपदाओं की बात हो रही है और पिछले 2 सालों में हमने देखा है कि कोरोना ने किस तरह से सबको घेरा और कोरोना ने कितना सारा नुकसान भी किया। तो क्या प्राकृतिक आपदाओं से जोड़कर देखा जा सकता है इस सूर्य ग्रहण को? ज्योतिष आचार्य ने तो कह दिया कि ये इन सब चीजों का फर्क पड़ता है, लेकिन साइंटिफिक लिहाज से ये ट्रांजिशन कैसे देखा जाए?
आप मुझसे बात कर रहे हैं या प्रशांत जी से?
जी, प्रशांत जी से पूछना चाहूंगी।
कमरा जी, ज्योतिष के हिसाब से अगर हम मेदनी ज्योतिष की बात करें तो तुला राशि पर ग्रहण लगना, तुला राशि सूर्य की नीच राशि मानी गई है, डेबिलिटेशन साइन है। तो इसमें ये जो अभी ग्रहण लग रहा है 7 डिग्री 49 मिनट में जो सूर्य जिस स्थिति पे होंगे, तो जितने भी दुनिया में राजा हैं, पूरे विश्व के राजा हैं, वो अपनी गलतियों को छुपाने के लिए कोई ना कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे ताकि जनता का ध्यान कहीं ना कहीं और बटे। अब जिस तरह से अभी ये ग्रहण शुरू हुआ है, अगर हम भारत की भी बात करें तो भारत में जनसंख्या नियंत्रण कानून आने के पूरे पूरे चांसेस बनते हैं।
प्रशांत जी, दुनिया के राजा से मैं मतलब समझ नहीं पाई, थोड़ा विस्तार से समझाइएगा।
जितने देखिए, राजा से मतलब है कि पूरे दुनिया के जितने भी प्रेसिडेंट, कहीं जैसे इंडिया में प्राइम मिनिस्टरशिप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है, कुछ विश्व के कुछ कुछ कंट्रीज में प्रेसिडेंटशिप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है।
हाँ।
तो जितने भी विश्व हैं उनमें जितने भी किंग हैं वो अपनी गलतियों को छुपाने के लिए कुछ नया रास्ता निकालेंगे, जनता का ध्यान कहीं ना कहीं और बटाएंगे। जैसे मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ। अब ये जो भी अभी ये ग्रहण शुरू हुआ है, ईरान में स्थिति और ज्यादा बिगड़ेगी और 17 जनवरी 2023 को जैसे ही शनि ट्रांजिट में आएंगे कुंभ राशि में, तब जाकर वहां पर हालात काबू में आएंगे। Because आपने देखा भी होगा ईरान में जिस तरह से लेडीज के ऊपर अत्याचार बढ़ रहे हैं।
हम्म
और अगर हम तुला राशि की बात करें तो पश्चिम दिशा की राशि है, तो पश्चिम में अत्याचार बहुत ज्यादा बढ़ेंगे। पश्चिम में ईरान भी आता है आपका, पाकिस्तान, वेस्ट इंडिया की भी बात करें, ड्रग्स के केसेस बहुत सारे बढ़ जाएंगे। बॉलीवुड की कुछ सेलिब्रिटीज का अभी इमीडिएट नाम आएगा विद इन 3-4 डेज आप देखेंगे। एंड इसके साथ साथ कुछ सेलिब्रिटीज के कनेक्शन, क्योंकि गुरु के ऊपर शनि की भी दृष्टि है जब ये ग्रहण शुरू होगा मीन लगन के ऊपर, तो कुछ बड़े व्यापारी वर्ग के ऊपर गवर्नमेंट का कोई बहुत बड़ा एक्शन।
हम्म
एंड इसके साथ साथ सेलिब्रिटीज के ऊपर कनेक्शन, जो ज्योतिषी वर्ग है, डिवाइन साइंस से जो लोग जुड़े हुए हैं, उनके ऊपर कोई बहुत बड़ा एक्शन होने जा रहा है। और साथ में जो वस्तु है, अनाज है, उनकी कीमतें भी बढ़ेंगी बहुत ज्यादा। और देखिए, तुला राशि शुक्र की राशि मानी गई है।
हम्म।
शुक्र क्लोज डिग्री पर कंबशन हुआ है और ये कंबशन जो हुआ है, वीनस यहाँ पे 8 डिग्री 29 मिनट, ऑलमोस्ट 1.5 डिग्री का क्लोजर है सूर्य के साथ। तो ये बताता है कि लेडीज के ऊपर अत्याचार अचानक ही बढ़ेंगे। तो देखिए, अगर गवर्नमेंट, जैसे हम देखते भी हैं कि गवर्नमेंट एक तरह से मानती भी है ज्योतिष को और कई जगह पर हिपोक्रेसी भी होती है, तो अगर गवर्नमेंट इस चीज को अच्छे तरीके से ले तो उन्हें चाहिए कि लेडीज के लिए सिक्योरिटी पैरामीटर्स बढ़ा दिए जाएं। अदरवाइज आने वाले दिनों में आप लोगों को शुभ खबरें नहीं मिलेंगी। आप लोगों को बहुत सारी ऐसी खबरें मिलेंगी कि लेडीज के ऊपर अचानक ही अत्याचार पूरे विश्व में बढ़ने शुरू हो गए, और वो भी पश्चिम दिशा में। जैसे मैंने कहा भी, ईरान में अभी अत्याचार और बढ़ेंगे।
प्रशांत जी, जो तमाम बातें आपने सूर्य ग्रहण के बाद होने वाली बताई हैं, चाहे वो महिलाओं पर अत्याचार की बात हो, चाहे वो जो राजा आपने कहा कि चीज़ें छुपाते हैं, पॉलिटिशियंस हो गए उनमें, तो मुझे लगता है कि ये तो कवायद काफ़ी समय से चली आ रही है, कोई अपनी गलती नहीं मानता है जो ऊपर के पद में बैठा होता है। हमारे साथ जो तमाम मेहमान हैं, मेरी उनसे भी गुजारिश है, अशोक वासुदेवा जो हैं और साथ ही साथ हमारे साथ प्रोफेसर हैं प्रशांत कपूर, हमारे साथ मदन गुप्ता हैं और प्रशांत कपूर हैं। मेरी तमाम मेहमानों से गुजारिश है कि अगर आपको कहीं भी लगता है किसी भी बात से आप असहमत हैं, किसी भी मेहमान की बात से असहमत हैं, तो आप कृपया करके वहां पर अपना सवाल या फिर अपनी बात रख सकते हैं, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म इसीलिए हमने बनाया है कि ताकि तमाम जो भ्रांतियां हैं इस सूर्य ग्रहण से जुड़ी हुई दर्शकों की आपस हमारी आपकी वो तमाम भ्रांतियां दूर हो सके और एक सटीक जानकारी जो है हमारे प्लेटफॉर्म के जरिए आपको दे जा सके। अशोक जी के पास चलूंगी क्योंकि काफी समय से उनको इंतजार करवाया। अशोक जी, प्रशांत कपूर ने तो तमाम चीजें ही नकार दी, कुछ भी हो वो तमाम चीजें नकार दी कि कोई फर्क नहीं पड़ता है, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो ऊपर के पद पर बैठे हुए हैं, जो राजा है, चाहे वो प्रधानमंत्री है, चाहे वो चीफ मिनिस्टर है, चाहे वो प्रेसिडेंट है, वो अपनी गलतियों को छुपाने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ महिलाओं पर अत्याचार बढ़ेंगे ईस्ट कंट्रीज पर। कितना सहमत हैं आप इससे?
देखिए, मैं इस चीज से तो सहमत नहीं हूँ कि इस तरह की चीजें को राजा करेगा।
हम्म
पहली बात तो ये है।
हम्म
दूसरी बात यह है कि एक उदाहरण आपको दे देता हूँ। प्रशांत जी ने बोला कि वो इन चीजों को नहीं मानते हैं।
हाँ।
मैं जरा थोड़ा ज्यादा पीछे नहीं लेके जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा जी 26 दिसंबर 2019। मैं एक न्यूज चैनल में बैठा था, वहां पर इस बात का जिक्र आया, धनु राशि के ऊपर इसी तरह ग्रहों का जमघट लगा हुआ था।
हाँ।
तो जैसे मैं आपके पास बैठा हूं इसी तरह उस दिन भी बैठ गया और मेरे मन विचार में को नहीं था कि ग्रहण पर मैंने बोलना क्या है, वही बोलना है जो हम हर बार बोलते हैं। लेकिन जब मेरी नजर ग्रहों पर पड़ी तो मैंने क्या देखा कि पूरे के पूरे ग्रह जो हैं धनु राशि के ऊपर इम्पैक्ट डाल के बैठे हुए हैं। तब मैंने एक शब्द बोला था, भूतो ना भविष्यति, ना कभी ऐसा हुआ ना कभी ऐसा होगा। आने वाले 6 महीने में पूरे विश्व के अंदर त्राही त्राही होगी, लाखों लोग मरेंगे, विश्व युद्ध हो सकता है या कोई महामारी हो सकती है। किसी ने माना नहीं, साइंटिस्ट मेरे ऊपर उल्टे सीधे होके पड़ गए।
हम्म
मैंने कहा ठीक है, 26 जून 2020 को मिलेंगे दोबारा, क्योंकि वो दूसरा ग्रहण लगा था बहुत बड़ा, ये धनु राशि पर था, वो मकर राशि के ऊपर ग्रहण था। अब देखिए वहां पर आके निवारण शुरू हुआ। उसके बाद में 11 जनवरी 2021 जहां पर इस समस्या का समाधान निकलना शुरू हुआ, वहां पर भी मकर राशि के ऊपर 6-7 ग्रहों की दृष्टि पड़ी थी। तो ग्रहों का असर दुनिया में होता है, विश्व में होता है, विश्व के पर्यावरण पर होता है, बीमारी बीमारी में होता है, बड़ी घटनाएं होती हैं।
हम्म
अब उसके बाद में एक एपिसोड और हुआ जो किसी ने सोचा नहीं। अब आप देखिए कि जिस समय ये ग्रहण आना था उससे पहले पूरी दुनिया में एक विश्व युद्ध का सिनेरियो बन करके बैठा हुआ है। ये मैं मानता हूं कि ये सारे का सारा असर केवल ग्रहों का असर है और ये आने वाले समय के अंदर और भी भयंकर रूप लेगा। लेकिन क्या भारतवर्ष इसमें इन्वॉल्व होगा? क्या भारतवर्ष के ऊपर इम्पैक्ट डलेगा? कर्क राशि और मकर राशि के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों राशियां बिल्कुल सेफ बैठी हैं। हम लोग जो है, चाहे विश्व युद्ध हो जाए चाहे और भी कोई ऐसा आपदा आती है, तो भारतवर्ष उसमें अछूता रहेगा, अनटच्ड रहेगा, कुछ नहीं होने वाला इसको। क्योंकि हम लोग एक ऐसे ऑरा के अंदर बैठे हुए हैं, जहां पर मेरा ख्याल से भाव भक्ति पाठ पूजा इतना भारतवर्ष में कभी नहीं हुआ जितना आजकल हो रहा है। चाहे कोई भी धर्म का व्यक्ति हो, कोई भी धर्म का भारतवर्ष का व्यक्ति हो, वो पूर्ण रूप से अध्यात्म में डूबा हुआ है। तो ये वाला जो भारतवर्ष से भरतखंडे जो बोलते हैं ना, जम्बू द्वीपे भारतवर्ष से भरतखंडे, ये जो भरतखंड है भारतवर्ष का, कि ये अछूता रहेगा और इसमें कुछ नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि असर नहीं होता है, असर होता है। हाँ, ये बात जरूर है।
जी अशोक जी, असर होता है, जैसा कि उन्होंने भी कहा, ये नहीं कहा कि उन्होंने असर नहीं होता, उन्होंने कहा कि इम्यूनिटी लेवल पर डिपेंड करता है। लेकिन मेरा एक जहन में सवाल आ रहा है, मैं ये पूछना चाहती हूँ, जैसे हम लोगों का काम है बातचीत करना, बोलना, हम यहाँ पर लगातार समाचार देते हैं, आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाते हैं, रिपोर्टर्स हमारे लगातार लगे हुए हैं। जब धूप में इतना सारा काम कर लें तो कहीं ना कहीं शरीर पानी मांगता है। आप खाना खाने के लिए एकदम बच सकते हैं, थोड़ी देर के लिए आप बच सकते हैं, एक दिन के लिए बच सकते हैं, लेकिन पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसी अवस्था में क्या तब भी पानी नहीं पीना चाहिए? और अगर पानी पी लिया, अगर आपको बहुत ज़रूरत है, लगातार बोलते बोलते थक जाते हैं, रिपोर्टर्स भी थक जाते हैं, कई ऐसे काम हैं जिनमें ज़रूरत होती है, तो क्या तब भी नहीं पी सकते? अगर पी लिया तो फिर क्या करें?
देखिए, बीमारी में ये बात मेरे हमारे शास्त्रों में बोली गई है, बीमारी में, सफर में, जब भी आप कभी ट्रैवल कर रहे हो या आप बीमारी से गुजर रहे हो या आप विदेश में हो, तो फिर इन नियमों के पालन करने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ
तो फिर आप केवल अपने शरीर का ध्यान रखें।
जी, चलिए अशोक जी ठीक है, आपके पास दोबारा आएंगे, मदन गुप्ता के पास चलते हैं, उनसे बात करते हैं। मदन जी, आपसे मेरा सवाल ये है कि ये सब चीजें भगवान की बनाई हुई हैं, सूर्य, चंद्रमा, ये पूरा यूनिवर्स, ये पूरा ब्रह्मांड उसी का बनाया है, हम आप सब उन्हीं के बनाए हुए हैं, तो फिर मंदिर के कपाट बंद क्यों किए जाते हैं? भगवान पर कैसा असर?
देखिए, ये मैं तो ये मानता हूँ जी, मैं मानता हूँ ये खगोलीय घटना है और ये सेलेस्टियल जो इंसिडेंट्स हैं ये तो आज नहीं साल में कितनी बार होते रहते हैं।
हाँ जी,
और ये जो कपाट बंद किए जाते हैं, ये धारणा यही रहती है कि सूर्य ग्रहण के समय विकिरण होती है और उससे संक्रमण होने की संभावना रहती है, इसलिए एक प्रिकॉशनरी से एक मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं ताकि वहां पर संक्रमण ना हो।
हाँ। हम्म
और जो लोग इसी बहाने लोग बाहर रहे, मंदिर में ना आए और ट्रैवल ना करें।
हम्म जी।
लेकिन बात फिर वहीं पर आ जाती है कि आज हम आधुनिक जीवन में जी रहे हैं और जैसे आपने पानी की बात करी, पानी की रिक्वायरमेंट है तो पानी तो पीना ही पड़ेगा। फिर बहुत सारी एक्सेप्शन, जैसे वासुदेव जी ने बताया कि यदि कोई बीमार है, ओल्ड एज में है, प्रेग्नेंट है या दवाई खा रहे हैं, तो उनके ऊपर ये वाला लागू नहीं होता नियम।
हम्म
और मैं तो, मेरे बहुत सारे लेख अभी इसी पर ही छपे हैं, ये मैंने लिखा है कि आप सुविधा अनुसार नॉर्मल रहिए, ग्रहण में बहुत ज्यादा हेक्टिक एक्टिविटी ना करिए, बहुत ज्यादा टेंशन मत रखिए, इसको एक नॉर्मल इंसिडेंट लेके ही चलिए। बात जो मेरी पीछे छूट गई थी वो था कि दो ग्रहण लगातार लग रहे हैं, 15 दिन के अंदर लग रहे हैं। और मजे की बात यह है कि दोनों ग्रहण जो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण है, इनका जो वक्त है वो भी 2:30 से लेकर 6:30 के बीच है, दोनों ही मंगलवार को लग रहे हैं।
हाँ।
पहले हमने इतनी बार देखा है कि जब ये दो ग्रहण 15 दिन के अंदर लगते हैं तो कहीं ना कहीं प्राकृतिक आपदाएं आने की आशंका रहती है, चाहे वो सुनामी के रूप में हो और या भूकंप हो, तूफान हो, एयर क्रैश हो, मौसम का बिगड़ना। जैसे इस साल मुझे लगता है कि सर्दी बहुत ज्यादा होगी और सीजन का उल्टा सीधा ट्रेंड हो जाना, ये संभावना इन दोनों ग्रहण का असर रहेगा।
चलिए।
दूसरी बात जो इन्होंने करी कि तुला राशि में लग रहा है, तुला राशि में तो लग ही रहा है, लेकिन जो राजा वाली बात करी तो आज राजा की अगर हम बात करें तो सुनक ऋषि भी तो प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, तो नीच राशि का सूर्य वहां क्या करेगा? बल्कि वो तो नीच राशि का सूर्य तो उनको राजपाट दे रहा है। जिस कम्युनिटी का, जिस देश का सूरज कभी डूबता नहीं था पूरे पूरे वर्ल्ड में, वो डूब गया। और आज एक भारतीय जो है वो ऐसे देश का प्रधानमंत्री बन गया जिसने पूरी दुनिया पर राज किया। सन 1998 सितंबर के महीने में हमने एक सम्मेलन कराया था चंडीगढ़ में, और उसमें हमने टॉपिक रखा था कि भारत 2021वीं सदी में कैसा होगा। हमारे 10 एस्ट्रोलॉजर थे जिनका एक विचार था, जो कंसेंसस था वो ये था कि भारत 2020 के बाद वर्ल्ड पर राज करेगा और विश्वगुरु तो बनेगा ही बनेगा, और संसार का कोई ऐसा देश नहीं रहेगा जहां पर हिंदुस्तानी ना हो। और आज आप देखिए 2022 चल रहा है, 2020 के बाद हमने कहा था कि भारत जो है पूरे विश्व पे राज करेगा।
जी हाँ।
आज बताइए दुनिया का ऐसा मुल्क कौन सा है जहां पर भारतीय नहीं है? और विश्व का जो जिसे सबसे बड़ा माना जाता है।
चलिए मदन जी, आप बने रहिए हमारे साथ और हम हमारे तमाम मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और इसी खबर पर हम सुबह से भी लगे हुए हैं और हमारा बस मोटिव यही है कि आप तक सटीक जानकारी आप तक पहुंचा सकें और किसी भी तरह का भ्रम, किसी भी तरह की भ्रांति जो है आप अपने जहन पर ना रख के जाएं।